Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आप देखेंगे मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे Sajid Tarar साहब, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है। वो है पाकिस्तानी मूल के पर अमेरिका में रहते हैं, पर खास बात यह है कि वो आजकल हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, तो ये दोनों बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और खासकर Sajid Tarar साहब अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। तो ये वीडियो काफी मजेदार होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपने से इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहे। जय हिंद, जय भारत।
सर ये भी कहा जा रहा है कि 2027 तक भारत जो है वो थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा। तो सर वो आइडिया तो नवाज शरीफ साहब से लेकर गए शायद, वो ये भी यहाँ से दावा किया जाता है, तो सर खुद क्यों नहीं इस्तेमाल कर पाए हम उस आइडिया को?
<laughs> बस वो आइडिया बस चोरी हो गया ना, आइडिया बस चोर, कोई चोरों की चीजें चोरी हो जाती है, फिर उनका फिर उसका हल कोई मौजूद नहीं है, क्या करें।
<laughs>
अ, लेकिन ये कि लंदन से आए हैं, लंदन चले जाते हैं, उनका क्या है यहाँ पे, they don't have nothing to do with it. अ, लेकिन उसमें आरजू जो मैं नई चीजें यहाँ पे देख रहा हूँ कि 109 स्पेस स्टार्टअप्स हैं यहाँ पे, 109 private startups moving toward space. और 5 मिलियन मैंने आपको बताया था कंप्यूटर प्रोग्रामर है, और माइक्रोसॉफ्ट और दूसरा आपके गूगल मिलके यहाँ पे 1 लाख आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्पेशलिस्ट बनाने का इरादा कर रहे हैं। तो आप फिर देख लें आप, आ, ये क्या भारत किस तरह, आप पूरी दुनिया मिलके भारत की तरक्की को किस तरह रोक पाएगी। भारतीय यहाँ से डायस्पोरा बन के, लेबर बन के नहीं अब जा रहे हैं, अब वो टेक्नोक्रेट बन के जा रहे हैं। 1 लाख यहाँ से इसराइल जाएंगे, और इसराइल आपको पता ही है कि आपको नई टेक्नोलॉजी के स्टार्टअप सारे इसराइल से आते हैं। तो फिर उसमें हमारा वो नहीं, देखिए मोदी साहब ने परफॉर्म करके दिखा दिया, इसके उनसे देखे उनकी लिस्ट है, नफरत का दरवाजा थोड़ा सा बंद करके देखे कि मोदी साहब ने क्या किया, भारत जा कहाँ रहा है, पहुंच कहाँ रहा है, जरा गौर करें इस पे।
सर ये तो बहुत बड़ी अचीवमेंट है मोदी जी की।
लेकिन हम नहीं देख रहे हैं, नहीं सोच रहे हैं, यही कमजोरी है। मैं तो इनसे ब-, मिन्नतें कर करके मर गया हूं, मुझे बार बार ये कहते हैं कि तुम शायद पता नहीं इंडियन के क्यों इतना करते हो। चलो इंडिया का मॉडल नहीं पसंद आ रहा, बांग्लादेश का देख लो, चाइना का देख लो, जिनकी हिमालय से ऊपर है उनसे ही सीख लो कुछ यार। वो पठान भाई है तुम्हारे, तुमने अपना सारा मुल्क तबाह कर लिया उनका, अब तो अफगानी करेंसी आपकी तो उन, वो भी बेहतर है आपसे, लेकिन आप सीखना नहीं चाहते ना। आप बस, आपको पता नहीं क्या शौक है, जुनून है कि जिहाद करना है, हालांकि आपको पता है आप जिहाद नहीं कर सकते। आप जिहाद आपने किया ही नहीं है माजी के अंदर। ये जो लौंडे लपाड़े हैं, इनको हिस्ट्री की किताब 10 रुपए की एक लेकर दें, इनको देके पढ़ो यार। तुम्हारे, तुम्हारे आबाओ अजदाद जो थे वो पठानों के सामने लेट जाते थे, वो कभी उन्होंने जिहाद नहीं किया माजी के अंदर। क्यों इसके साथ टाइम जाया कर रहे हो? मैथ पढ़ो खुदा के लिए अगर बचना चाहते हो। उर्दू में ट्वीटें करते हैं।
सर आप इस वक्त
मैं इस वक्त आरजू ओबराय होटल में बैठा हूं,
बिल्कुल। सर आप इस वक़्त सर आप इस वक़्त जैसे भारत में हैं, सर वहाँ आपको क्या लग रहा है कि अगर पाकिस्तान ना बना होता तो हमने इनका भी वही हाल कर दिया होता जो हमारा है या हम बेहतर हो गए होते, भारत के साथ रहते तो ज़्यादा अच्छा था?
और और नहीं। देखिए मेरे ख्याल में दो चीज मेरे ख्याल में बेहतर होते उसकी वजह यह है दोनों ममालिक ने डिफेंस के बजट के ऊपर बहुत ज्यादा पैसा जाया किया, बहुत ज्यादा पैसा जाया किया। पाकिस्तान तो अभी भी चले वो तो उसकी जितनी पसली है उस हिसाब से, लेकिन वो जो डिफेंस के ऊपर किया गया, सोचें अगर वो तालीम पे लग रहा होता फिर तो आज यहाँ पे इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी इतने हैं, अगर वो पाकिस्तान वाली जगह पे भी 10-15 इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी होते तो आप अंदाजा लगाए आप तरक्की में कहाँ होते। मौलाना आजाद जो है, जो यहाँ के भारत के सबसे पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे, उनके जो तेरह पॉइंट उन्होंने बताए थे लिखे, जरा वो खोल के देख लें आप, सारे वो फुलफिल होते नजर आ रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर। और जो उनका आइडिया था कि पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश के मुसलमान ये सारे इकट्ठे होते, मुस्लिम्स बेटर ऑफ होने थे, ये भी ये भी एक बात है। ये पूरा खित्ता जो है वो पुरसकून होना था, ये भी एक बात है। और दूसरा ये है कि मैं बार बार मुझे इस चीज का एहसास होता है कि ये इंटेलेक्ट सारा, बल्कि यहाँ पे कल भी एक डिस्कशन में मैं बैठा था कि यहाँ से कई वेद की किताबें जो जिनके ऊपर इन्होंने रिसर्च की है वेस्टर्न सिविलाइजेशंस ने, और कई जो एजुकेशन है, खासकर जिस तरीके से मैं टेक्सला यूनिवर्सिटी से बड़ा इंस्पायर हूँ, चाणक्य जो सिविलाइजेशन है सारी उनकी, तो वो देखें वो कितना मैकियावेली और दूसरे सबसे बहुत ज्यादा, वो तो डविंची वगैरह सब बहुत ज्यादा आगे था काम उनका, लेकिन हमने उसको बस निग्लेक्ट किया, रिजेक्ट किया। और फॉरेन इन्वेडर्स, चाहे वो गोरा हो चाहे पठान हो, मुगल देखें ना, मैं बल्कि आजकल देख रहा था, मैं जहां बैठा हूं मुझे अपने कमरे से हुमायूं का टोम नजर आता है, उनका जो डोम है वो नजर आता है, मजार उनका, ऐसे ओबराय होटल से। और मैं बल्कि अभी निज़ामुद्दीन औलिया जा रहा हूँ वहाँ दरगाह के ऊपर भी दुआ करने के लिए, पाकिस्तान के लिए, आप सब के लिए, भारत के लिए दुआ करने जा रहा हूँ, पूरी दुनिया के लिए दुआ करने जा रहा हूँ कि खुदा पूरी दुनिया की मुसीबतें जो है आसानियां पैदा करे हर इंसान के लिए, जो भी है, मुसलमान है, हिंदू है, सिख है, क्रिश्चियन है, जो कुछ भी है, सबके लिए दुआ करूंगा जाके। लेकिन उसमें बात यह है कि आरज़ू, मैं मुझे डिफरेंस महसूस नहीं हो रहा है कि I'm I'm on a foreign soil और फॉरेन लैंड, बिल्कुल कोई कोई डिफरेंस फील नहीं हो रहा है। और मेरा मेरी ख्वाहिश है कि मेरी ज़िंदगी के अंदर ही नॉर्मलाइजेशन हो इस खित्ते के अंदर, सारा खित्ता मिलकर तरक्की का एक बायस बने, अमन अमन यहाँ हो, सुकून हो यहाँ पे, और चीज़ें जो रेडिकल एलिमेंट्स हैं उनका उस तरफ नहीं जाना चाहिए मेरे ख्याल में।
अगला दौर जो है तालीम का और प्यार मोहब्बत का दौर है, मेरे ख्याल में इस, इसमें कोई कोई दूसरी राय मौजूद नहीं।
मगर सर हमसे जो अलग हो गया, चाहे वो बांग्लादेश हो या भारत, वो तरक्की कर गया, तो कुछ गड़बड़ तो हमारे अंदर ही होगी ना, हम क्यों नहीं बढ़ पा रहे?
वो तो देखिए उसमें कोई एक चीज एलिमेंट नहीं है आरज़ू, उसमें तो बहुत बड़ा डायलॉग है और फिफ्टीज से है, आज आज का नहीं है, शुरू से ही है। जिस तरीके से लोग तो बल्कि यहाँ तक कहते हैं कि कायदे आजम साहब जब गवर्नर जनरल बने थे और लियाकत अली खान प्राइम मिनिस्टर बने थे, उसी वक्त ही पावर का आप तयन नहीं कर सके उसके बाद कि पावर किसके पास होनी है, वहीं से कंफ्यूजन था। आज भी आप कंफ्यूज हैं, अठारहवीं तरमीम पे आप कंफ्यूज हैं, आज भी आप कभी कहते हैं पार्लियामेंट्री सिस्टम होना चाहिए, कभी कहते हैं प्रेसिडेंशियल सिस्टम होना चाहिए, कभी आप कहते हैं इस्लामिक स्टेट होनी चाहिए, कभी आप कहते हैं कायदे आजम सेकुलर स्टेट की फाउंडेशन रखे हैं। You are confuse, आपको पता नहीं है, आपको आइडेंटिटी क्राइसिस उससे अलग है, आपको पता नहीं है। मैंने जिस तरह आपको कहा है कि आप सुबह उठते हैं तो अरबों के रिश्तेदार बन जाते हैं, दोपहर को आप कहते हैं हम अब्दाली, हम गजनबी के रिश्तेदार हैं, हालांकि आप यहाँ लोकल रहने वाले हैं यार, आपका उन पठानों के साथ क्या रिलेशनशिप है? कोई रिलेशन, आप तो वो तो आपको पूरे मुसलमान भी नहीं समझते, ना ही अरबी आपको मुसलमान समझते हैं, लेकिन आपको आइडेंटिटी की क्राइसिस भी है। लेकिन इन चीजों से बढ़ के मेरे ख्याल में चले छोड़े, मजहब जो मेरी नजर में आरजू एक पर्सनल मैटर होता है, आप किसी चीज पे भी बिलीव करें, this is your personal matter. लेकिन मेरे ख्याल में सबसे बड़ी सोच है जो आपको सबसे ज्यादा इस वक्त जो खतरा है जिस चीज से, वो करप्शन से है और तालीम से दूरी है। आपने जो मैथ इंग्लिश के साथ जो बाइकाट कर रखा है, आपने नहीं सिर्फ कर रखा, 1.9 बिलियन मुसलमानों ने कर रखा है। यहाँ पे मेरे ड्राइवर जो मेरे साथ होते हैं वो भी इंग्लिश में मेरे से बात करते हैं। मैं सारा दिन यहाँ इस होटल के अंदर फिरता हूँ, हर हर वेटर, हर सर्वर, मैं अभी जिम से आया हूँ, सारे इंग्लिश में बात कर रहे हैं। आपके प्राइम मिनिस्टर ने पूरे तरीके से इंग्लिश बोल सकते हैं। आप नफ, नफरत है आप इंग्लिश से, क्योंकि मौलवी साहब ने भाईजान ने कह दिया था ये ब्रिटिश जबान है, ये ये तो भी कुफार, ये ये तो काफिरों की जबान है, ये क्यों पढ़नी भी आप? अब आप ट्वीट भी कर रहे हैं उर्दू में कर रहे हैं, आप हर चीज उर्दू में लिख रहे हैं, अदालतों में उर्दू चल रही है, पता नहीं कैसे बात, कहाँ से ये चीजें, आप सारी दुनिया इंग्लिश पे चल रही है, आप दूसरी साइड पे जा रहे हैं, पता नहीं आप दुनिया से क्यों नाराज हैं।
तो तो एजुकेशन सिस्टम खराब है ना हमारा, एजुकेशन सिस्टम हमें कॉपी करना चाहिए भारत से और बांग्लादेश से।
भाई अगर भारत और बांग्लादेश से आप इसकी कॉपी करेंगे तो तरक्की कर जाएंगे, वो तो करना नहीं। आपके जो ऊपर पांच छह हजार बंदा बैठा है जिनके बच्चे लंदन पढ़ रहे हैं और अमेरिका पढ़ रहे हैं, वो तो आपको पढ़ना नहीं देना चाहते ना। खान साहब बार बार क्या कहते हैं, सियासत नहीं जिहाद है, अपने बच्चे तो लंदन में बैठे हैं उनके। अब देख लें जितने सियासतदान हैं सबके बच्चे लंदन पढ़ रहे हैं, लेकिन अगर आप पढ़ेंगे तो फिर उनके बच्चे कहां से खाएंगे? ये तो बहुत टेक्निकल बात है।
वो तो आपको रखना चाहते हैं क्या उर्दू पे ट्वीट करें आप, जज्बात आएगा इमरान बनेगा नया पाकिस्तान। आज इमरान खान के जलसे ਨੱਚਣ ਨੂੰ ਜੀ ਕਰਦਾ, वो तो इसी पे चाहते हैं, क्योंकि उनके बच्चे जो है उनका लंदन में नाचने को जी करता है, आपके बच्चों को यहाँ जिहाद की तैयारी पर रखा हुआ उन्होंने।
<chuckles> हुँ।
ये तो फिर आरजू आपका चॉइसेस आपके अपने हैं, लेकिन आप गलत साइड पे जा रहे हैं। चॉइसेस हैं, आपने आंखें बंद कर रखी हैं, आ, आप आंखें खोलने की जरूरत है मेरे ख्याल में।
बिल्कुल।
आई विश कि मैं यहाँ से आपको बता के सड़कें यहाँ जहाँ पे इस वक्त दिल्ली की सारी चीजें दिखाता, आपको पता चलता कि आपसे मैं लाहौर से सौ डेढ़ सौ मील डेढ़ सौ मील के फासले पे और यहाँ की दुनिया और वहां के क्या हालात है।
बिल्कुल, नहीं
मैं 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 मेरी ख्वाहिश है इस बात की कि पाकिस्तानी ये देखें कि इस खित्ते में हम जैसे लोग जो हैं वो आपसे सौ साल आगे किस तरह चले गए। किस आपको ये सोचना होगा, सोचना चाहिए आपको।
बिल्कुल ऐसा ही है सर, सोचना पड़ेगा लेकिन सर आप पिक्चर्स ज़रूर share किएगा मेरे साथ और मैं शो में दिखाऊँगी।
मैं नहीं, मैं बिल्कुल बिल्कुल मैं बल्कि मैं मैं बिल्कुल मैं बल्कि यहाँ जिस जगह मैं जिस होटल में ठहरा हूँ वहां पे भी पूरा होटल ही इस तरह इस तरह आर्ट म्यूजियम है। ओबराय, बल्कि मैं यहाँ मुझे बड़ा फख्र है इस बात पे, इस चीज का। ओबराय फख्र भी है, अफसोस भी है। ओबराय साहब जो थे वो झेलम से थे। ओबराय जो जिन्होंने इस चेन के जो जिन्होंने शुरुआत की थी, कश्मीर, कश्मीर जाके उन्होंने पहला होटल खोला था।
हुँ। सही।
मुझे फख्र है उन पे। पाकिस्तान ने ऐसे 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 लोग वहां से यहाँ आए हैं जिन्होंने दुनिया के नक्शे तब्दील करके रखे। मैं जिस होटल में बैठा हूँ पूरा होटल इस तरह इस तरह आर्ट का म्यूजियम है और रिमार्केबल। और कस्टमर सर्विस इस तरह है कि आप सोच नहीं सकते। अमेरिका इसके सामने लगता है जिस तरह कुछ भी नहीं है।
सर क्योंकि सारी दुनिया से लोग आते हैं ना, ह- हमारे यहाँ तो लोग डरते हैं आते हुए, सिक्योरिटी रीज़न्स की वजह से, तो ज़ाहिर है इनका बिज़नेस ही नहीं है।
अमेरिका बहुत छोटा, बिल्कुल यहाँ पे आप सोच नहीं सकते।
वही बात।
मैं ओबराय होटल में जब भी रेस्टोरेंट जाता हूँ, सारा एटी परसेंट क्लाइंट्स जो है सारे फॉरेनर, वेस्टर्न या अमेरिकन,
बिल्कुल।
यूरोपियन और अमेरिकन। और इस वक्त, और मैं एक और छोटी सी बात, जमनपुर के अंदर हमारे जो अडानी साहब हैं उनके बच्चे की शा, शादी हो रही है। बल्कि मैं चाहूंगा कि आप पाकिस्तानी लोगों को उनकी लिस्ट देखें कि उनके बच्चे की शादी पे कौन कौन आ रहा है। कतर का हेड आ रहा है उसके अंदर, उसके अंदर ट्रंप साहब की बच्ची आ रही है, उसके अंदर मार्क जुकरबर्ग फेसबुक का मालिक आ रहा है, उसके अंदर गूगल का सीईओ आ रहा है।
हुँ।
ये अभी हफ्ते दस दिन में आएंगे।
हुँ, बिल्कुल।
तो फिर देखें, ये एक दिन में नहीं हो जाता आरजू, पूरी कौम साथ चलती है, अदालतें इंसाफ देती हैं, फिर जाके चीजें इस तरह होती है, कानून एस्टेब्लिश होता है, लीडरशिप होती है, एक टीम वर्क होता है सारा, कोई एक दिन में नहीं हो जाता।
हुँ।
लेकिन ये चाहिए, कोशिश करें कि आप नफरतों को कुछ दिन के लिए कहीं से नफरत को एक दिन के लिए छुट्टी पे भेज दें आप, तो देखें कि यहाँ आपके पड़ोस में क्या हो रहा है।
कहीं से तो शुरू करें, बिल्कुल। हुँ।
इस देखने की जरूरत है, मैं समझता हूँ देखने की जरूरत है।
बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे।
बिल्कुल ऐसे ही, लेकिन सर आप हमें पिक्चर ज़रूर शेयर किएगा। Thank you so much.
मैं लाजमी, बल्कि मैं अ, मैं इंदौर जाऊंगा आरज़ू, हम वहां से भी करेंगे शो, बल्कि मैं इंदौर से अपनी सारी फैमिली से मिल मिला के सारा।
जी। बिल्कुल।
और अब मैं यहाँ भी ये भी बताना चाहूंगा, Indore is the cleanest city of India, matter of fact. बल्कि मुझे पता है इस चीज का, मेरे दोस्त मुझे बताते रहते हैं कि वहां पे क्या रिफॉर्म करके हमने इंदौर को क्लीन तरीन बनाया।
ज़बरदस्त।
वो मैं पूरी लिस्ट आपके साथ शेयर करूंगा आपके देखने वालों से कि उन्होंने किस तरह इंदौर जो है उसको क्लीन रखा हुआ है। I, I promise you, I will, I'll give you a detail.
बिल्कुल और Sir आपने मुझे एक प्रॉमिस और किया है, आपको याद है ना आपने इंडिया से क्या लेके जाना है?
I will give you a detail. मैं आपके लिए, आपके लिए मिट्टी लेकर आऊंगा इलाहाबाद से, और मैं जा रहा हूँ इलाहाबाद, मैं यूपी जाऊंगा और यूपी से मैं आपके लिए लेकर आऊंगा।
जी।
मेरा, मैं बिल्कुल नहीं भूला, मैं किस तरह भूल सकता हूँ आपसे, मेरा वादा है।
<laughs>
और आरज़ू मेरी एक और ख्वाहिश है, ये भी, बल्कि मैं, मैं कहता हूँ खुदा करे वो भी, कि आप और मैं इकट्ठे यहाँ पर आए और इसी इंडिया गेट से खड़े होकर हम दोबारा बात ये करें।
बिल्कुल।
ये भी मेरी खुदा मेरी ख्वाहिश पूरी करेगा, हम इकट्ठे आएंगे इंशाअल्लाह।
इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया sir. Thank you so much. Thank.
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इनके एनालिसिस आपको काफी इंटरेस्टिंग लगे होंगे, खासकर जब इन दोनों ने बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, जहां इन्होंने बात की भारत के टेक्नोक्रेट्स के बारे में, भारत की टेक्नोलॉजी के बारे में और खासकर जिस तरीके से भारत एक स्टार्टअप्स का देश बनता जा रहा है उसके बारे में। और आपने देखा Sajid Tarar साहब ने बात की प्रधानमंत्री मोदी जी के काम के बारे में, जिससे वो भी काफी ज्यादा इत्तेफाक रखते हैं और काफी इंप्रेस नजर आए। और दूसरी ओर जहां Arzoo kazmi जी ने बात की भारत के एजुकेशन के सिस्टम के बारे में, भारत के एजुकेशन सिस्टम को कॉपी करने के बारे में, और जहां इन दोनों ने एक तरफ बात की कि भारत और पाकिस्तान अगर अलग नहीं होते तो आज पाकिस्तानी भी भारत के साथ ग्रो करते। वेल, इस बात का तो हमें अफसोस है कि हमसे बहुत बड़ा हिस्सा छीन लिया गया जिसको पाकिस्तान नाम दे दिया गया, पर पाकिस्तान के हालात देखे और पाकिस्तानी जिहादियों का माइंडसेट देख के हमें लगता है कि ठीक हुआ बंटवारा हुआ, ऐसे लोग भारत में हमें तो बिल्कुल नहीं चाहिए थे। बाकी एक बात मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगी जहां पे Sajid Tarar साहब ने यह कहा कि भारत पाकिस्तान से 100 साल आगे निकल चुका है और मेहमान नवाजी में और खासकर सर्विस के मामले में भारत अमेरिका से भी आ गया। तो इसके बारे में आपके क्या विचार है? आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।